ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश रासी वालू हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको मालक्षमी के असिरवास से 16 सितंबर से 22 सितंबर यानिकिन 7 दिनों में तूफानी खबर की प्राप्ति होने वा से 22 सितंबर यानिकिन 7 दिनों में बन रहे मालक्षमी योग, धन प्राप्ति योग, सरवात शिद्धी योग और दो राजी योग में ये 5 बड़े बदलाव होकर रहेंगे जा दोस्तो इन 7 दिनों का समय मालक्षमी के असिरवास से आपके लिए बहुती भागया 40 समय साबि देखने को मिलने वाले हैं, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा, जा दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपके 16 सितंबर से 22 सितंबर यानिकिन 7 दिनों के शंपून और शटीक रासी फलके बारे में बताने वाले हैं, कि इन 7 दिनों में ग्रहों के स्थिति आपके लिए क इन 7 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, विजनिस और वैपार कैसा रहेगा, और स्वास्त की महत पपून और सटीक जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं, वीडियो महत पपून हैं, शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, द दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मा लक्षमी के अश्रवाज से आपके लिए 16 सितंबर से 22 सितंबर यानि किन 7 दिनों का यह महत्पा कौन है समय दोस्तों यह समय आप कड़ी महनत वे परिश्रम से सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की है बड़े बुजुर्गों का इश्ने और आशिरवाद इस समय आपके जीवन की सबसे बड़ी पुंजी रहेगी घर परिवार के साथ समय व्यतित करने से मन बहुती प्रफुल लित रहेगा समय की गती आपके पक्ष में रहेगी शामाजिक दाइरा बढ़ेगा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्य का समाधान मिलने से आपको यह समय राहत मिलेगी कोई बड़ा निवेस करने के लिए भी समय आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तो साथे साथ यह समय महमानों के आगमन से आव भगत में खुशनुमा समय व्यतीद होगा उपहारों का आदान प्रदान भी इस समय रहेगा आपका बजट भी बिगड़ सकता है परन्तु फिर भी परिवारिक खुशी के आगे यह नगड़ने रहेंगे युवा वर्ग अपने भविश्च सम्बंदी योजनाओं के प्रती काफी गंभीर रहेंगे दोस्तो साथे साथ यह समय किसी सम्मेलन या फिर समारों में जाने का आपको अवसर भी प्राप्त होगा तता सम्मान के साथ आपकी आव भगत भी रहेगी संतान, सम्मंदी, कार् कि योजनाओं भी इस समय सफल होंगी, महमानों की आवा जाही भी इस समय रह सकती हैं, दोस्तो साथ यह समय उर्जा, जोस और उमंग से आप पणी पूर रहेंगे, बच्चों के साथ धहरे रखते हुए आप वहवार करें, जिससे वे आपके कायल हो जाएंगे, के प्रकार के खर्चों का भी यह समय हैं, परन्तु आप मैनेज कर लेंगे, अपनों के साथ मनोरंजन में भी समय वेतीत होगा, दोस्तो साथ यह समय परिवार के साथ हर सो लास के साथ वेतीत होगा, कहीं से कोई सुब समाचार भी प्राप्त होगा, कार्रैकुसलता के दम पर आप वह हांसिल कर लेंगे, जिसकी कभी आपने तमन्ना की थी, दोस्तो साथ साथ ध्यान रखें कि इन सब किरिया कलापों के बीच आपका कोई महत पपूर कार्रे भी छूट सकता है, जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना भी करना पड़ सकता है, सभी गति विदियो मे ध्यान केंदरित रखना आपके लिए अति आवश्चक है, आर्थिक कशमकस भी रह सकती है, कहीं भी धन, संबंदी, निवेस, सोच समझ कर ही आपको करना है, तो कि पैसा वापस मिलना बहुत मुश्किल रहेगा, विद्यारतियों को अपने प्रतियोगी परिक्षा संबंद पढ़ाही में अधिक ध्यान देने की आवश्चकता है, दोस्तों साथे साथ यह समय सब कुछ ठीक रहते हुए भी, आपको कहीं न कहीं रित्यता का एहसास होगा, और अगर मनन करेंगे, तो इसकी वज़े कुछ भी नहीं रहेगी, अपनी भावनाओं पर तिरोध वे निय क्योंकि इसके प्रवाब से कुछ संबंद भी खराब हो सकते हैं, परन्तु जल्द ही परिस्तितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं, फिजूल खर्ची से बचें तता घरेलू खर्च का संतुलित बजट बनाना भी आपके लिए अतियावशक है, कोट केस संबंदित मामलों म कुछ अर्चने भी आ सकती हैं, रिस्तेदारों के साथ वहवार करते समय आप सावधानी बढ़ते हैं, आपके मुह से कोई ऐसी बात निकल सकती हैं, जिससे संबंद खराब होने की भी आशंका है, इसलिए आपको अपने गुस्से वे आवेस पर जरूर निंतन करना चाहिए किसी पर अत्यादिक भरोसा या विश्वास करना नुकसान दायक हो सकता है, बहतर होगा कि आप अपने निर्णे ही सरवोच रखें, घर के वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है, दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ की करें, तो यह समय परिवारिक वातावरण में आपसी तालमेल वे समान जस बना रहेगा, प्रेम संबंदों में एक दूसरे की भवनाओं को शमजना अति आवश्चक है, पती पतिनी के बीच कुछ इस समय नोकजों की भी संबव है, प्रशंग बदनामी वे अप्यस का कारण बन सक रहते हैं, इसलिए थोड़ा सावधान रहें, साथि साथ कामकाज में चल रही, सितिलता का प्रभाब परिवारिक जीवन पर आप ना पढ़ने दें, जीवन साती तथा बच्चों का उन सहयोग आपको प्राप्थ होगा, दोस्तों साथि साथ यह समय परिवारिक शुक्षा आती बनी रहेगी, शंतान की शिक्षा वे केरियर संबंदी गती विदियो में आप शहयोग दे पाएंगे, घर परिवार में आपसी सोहर्द तथा प्रेम बना रहेगा, विपरीत परिस्तितों के कारण प्रेम संबंदों के उजागर होने की भी इस समय संभव ना है, प्रे यह समय नौकरी, शिक्षा और कारोबार में ज्यादा मेहनत और परिश्रम की आवश्यक्ता है, कार्रे विस्तार संबंदी, किसी भी योजना को कार्रे रूप में पर्णित करने से पहले अच्छी तरह विचार विमर्स आप अवश्यकरें, नौकरी पेसा व्यक्ति भी, किस समय यह ध्यान रखना आवश्यक है, कि कहीं आपके ट्रेड शीक्रेट्स लीक तो नहीं हो रहें, पार्टनर्शिप संबंदी, वेपारिक गतिविद्यों पर नजर रखें, किसी प्रकार का दोका हो सकता है, दोस्तों साथिसाथ यह समय कर्छेत्र में, क्वांटिटी के चक केंसिल हो सकती है, नोकरी पेशा लोगों के लिए, नोकरी में बॉस वे अधिकारी आपके काम से काफी संतुष्ट रहेंगे, पदोननती की भी संभाव ना है, नोकरी में मनुवांचित उपलब्दी मिलने के इस समय आसार है, जिससे आपको खुसी का बहुत अनुभव शाती सात मशीनरी नई तकनीकी आदी का प्रियोग सफल रहेगा, लंबित चल रहे कोट केस संबंदी मामलों के पूरा होने का समय आगया है, शरकारी शेवारत व्यक्ती किसी उल्यन में भी पढ़ सकते हैं, दोस्तों साती सात यह समय वैपार में नई पार्टियों तथा न अहित भी हो सकता है, नोकरी में सह कर्मी, आपके विरुद उच अधिकारियों के भी कान भर सकते हैं, इसलिए आप थोड़ा सावधान भी रहें, दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की करें, तो यह समय मौसमी बीमारियों से सतर्क रहना आवश्चक है, अपनी दिंचरि एक दम सुवेवस्तित रखें, घर के बड़े बुजुर्गों को स्वास्त संबंदी परिसानियां रह सकती हैं, स्वास्त संबंदी लापरवाही बिल्कुल आप ना बरतें, दोस्तों साथ साथ यह समय स्वास्त में छोटे मोटे उतार चड़ाव रहेंगे, परन्तु आपको अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए नियमित योग और प्रणयाम का शहारा लेना होगा, इससे आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा